LONG TERM INVESTING से रिलेटेड हर एक MYTH को डिटेल में आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। LONG TERM INVESTING से रिलेटेड हर एक धोखा, हर एक झूठ और हर एक काले सच को आप सभी के सामने मैं क्लियर कट बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में प्रेजेंट करने की कोशिश करूंगा। अभी तक general market trend की सीरीज के चार वीडियो आ चुके हैं। उन वीडियोस के कमेंट में मुझे अभी भी बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स मिले हैं जो अभी भी अपने आप को long term direct equity share investor कहते हैं। अभी भी कहते हैं कि अनंत आप कैसे भूल सकते हो Infosys, Wipro, Asian Paints, HDFC Bank जैसे एग्जांपल देके अपने आप को तसल्ली देने की कोशिश करते हैं कि हाँ वो भी आने वाले मल्टी बैगर को ढूंढने वाले हैं। अभी भी वो इस बात पे लगे हुए हैं कि वो मार्केट से लड़ने वाले हैं, general market trend को नहीं मानना चाहते और मार्केट से फाइट करना चाहते हैं। उन सभी इन्वेस्टर के लिए मेरा सिंपल सा एक क्वेश्चन है, एक काम करिए, आप मुझे पिछले बीस सालों के कोई से भी पच्चीस, ज्यादा की मैं बात ही नहीं कर रहा, सिर्फ पच्चीस ऐसे नाम मल्टी बैगर स्टॉक्स के बता दीजिए जो ऐसे स्टॉक्स है जिन्होंने मल्टी बैगर स्टॉक्स बने हैं। I am very sure पच्चीस तो छोड़िए, बीस नाम भी आप बिना गूगल को सर्च करें मुझे नहीं बता सकते और आप अपने आप को लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बोलने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा झूठ अपने ऊपर थोपना ही क्यों है जब हम एक्चुअली में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर नहीं है और हम LONG TERM INVESTING के सिर्फ गुणगान गा रहे हैं बाकी लोगों को सुन के। ऐसे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनने का, वो भी डायरेक्ट इक्विटी शेयर में क्या फायदा? ध्यान से समझिएगा, यहां पे मैं mutual funds की बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा। Mutual funds में आप एक पोर्टफोलियो बाय करते हैं, वहां पे आपको लॉन्ग टर्म रहने में एक फंड मैनेजर आपके लिए स्टॉक सिलेक्शन भी करता है और स्टॉक्स को चेंज भी करता है। यहां पे हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ डायरेक्ट इक्विटी शेयर्स की और किस तरीके से डायरेक्ट इक्विटी शेयर में लॉन्ग टर्म सिर्फ और सिर्फ एक धोखा है, LONG TERM INVESTING सिर्फ और सिर्फ एक MYTH है। सोच के देखिए इस बात को कि आज भी अगर आप मुझे पच्चीस ऐसे लॉन्ग टर्म स्टॉक्स का नाम नहीं दे सकते जो मल्टीबैगर बने थे दस साल, पंद्रह साल, बीस साल पहले, कैसे हो सकता है कि आपने उन्हीं मल्टीबैगर स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट किया हो? पॉसिबल ही नहीं है। बट हाँ, मुझे एग्जाम्पल्स याद है, मैं आपको बताने भी वाला हूं आज के इस वीडियो में, बहुत ही डिटेल में एक एक चीज को डिस्कस भी करने वाला हूं। मेरा नाम है Anant Ladha, CFA, CA, CFP, LLB. Open for all Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वरना आप सीधा टेलीग्राम पे जाके Invest Aaj For Kal सर्च करेंगे तो आपको ये ओपन फॉर ऑल चैनल मिल जाएगा, जिसमें वन लाख से ऊपर फैमिली मेंबर्स पार्ट बन चुके हैं। फ्रॉड चैनल से बच के रहिएगा, ओरिजिनल पे आपको वन लाख से ऊपर मेंबर्स पार्ट मिल जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन। चाहे आपको अपने लॉन्ग टर्म स्टॉक्स का नाम याद ना हो, बट मुझे जरूर याद है ऐसे मल्टीबैगर स्टॉक्स का जो बीस साल पहले दो हज़ार या दो हज़ार एक में आप होते तो आपके पोर्टफोलियो में जरूर होते। उन सभी मल्टीबैगर स्टॉक्स को अगर मैं आपको याद दिलाने की कोशिश करूं, सबसे पहला मल्टीबैगर स्टॉक आपके पास होने वाला होता आलोक इंडस्ट्रीज। आज क्या हाल है आप सोच सकते हो, अगर आपने आलोक इंडस्ट्रीज को बाय एंड होल्ड किया होता क्या हाल हो सकता है आपको भी पता है। अगर मैं कुछ और नाम ऐड करने की कोशिश करूं जो बीस साल पहले के सो कॉल्ड बोले जाने वाले मल्टीबैगर स्टॉक थे, तो उसमें आपको नाम मिलेगा अमर रेमेडीज का, ट्यूलिप टेलीकॉम का, ऐसी कंपनी जिनका आप नाम भी नहीं जानते, वो सन 2000-2001 की सो कॉल्ड मल्टी बैगर होने वाली थी। Unity Infra, Allahabad Bank, Dewan Housing, list खत्म नहीं होगी। आपको शायद 20 स्टॉक मिले या ना मिले, 25 स्टॉक मिले या ना मिले, मैं आपको 2500 स्टॉक ऐसे बता सकता हूं जो 20 साल पहले बोले जाते थे कि सो कॉल्ड मल्टी बैगर स्टॉक है, होल्ड कर लो आपको सोना मिलेगा। एक चीज आपको और हमें समझनी पड़ेगी, ना ही आप और हम वॉरेन बफेट है, ना ही आप और हम राकेश झुनझुनवाला है, ना ही आप और हम रामदेव अग्रवाल जी है, ना ही आप और हम सौरभ मुखर्जी है। हमें समझना पड़ेगा कि आप और हम सिर्फ और सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर है और ये सारे लोग जिनका मैं नाम की बात कर रहा हूं, इन्होंने बाकी लोगों के फंड्स आज के दिन मैनेज कर रहे हैं और आप अपने खुद के फंड्स को मैनेज कर रहे हो। और जब आप अपने खुद के फंड्स को मैनेज करेंगे, कैसे मैं आपको बोल दूं कि आप बिल्कुल इमोशनलेस हो जाओ? कैसे मैं आपको हर एक रिटेल इन्वेस्टर को यह बोल दूं कि आप अपने इमोशंस को साइड में रखो, लॉस होता है, पेन होता है, सहो और फिर भी मार्केट में बने रहो। किस तरीके से यह पॉसिबल होने वाला है ये मुझे तो आज तक समझ नहीं आया। आपको अगर पता हो तो कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। अगर आपका हार्ड अर्न्ड मनी है तो वहां पे इमोशनल होना ऑब्वियसली कंपलसरी है, मैं आपको मना कर ही नहीं सकता कि आप अपने इमोशंस को हटा दो। इसीलिए अगर आपको so called buy and hold investor बनना ही है ना, तो आपको या तो mutual funds या फिर अगर आप और भी कुछ चाहते हो, किसी और कंट्री में करना चाहते हो इन्वेस्टमेंट, तो इंडेक्स फंड, इनके साथ आप फिर भी बाय एंड होल्ड इन्वेस्टर बन सकते हो टू सम एक्सटेंट। और अगर वहां पे भी अगर आप नॉर्मल सी चीजें फॉलो कर लो तो वहां पे भी आपकी जर्नी काफी स्मूथ होने वाली है। वरना mutual funds में भी आप सभी को पता है कई बार अगर हमारा पोर्टफोलियो 30% 25% डाउन हो जाता है तो हमारा क्या हाल होता है। जिस समय मार्केट में करेक्शन आता है, बियर फेस आता है और एक लंबा बियर फेस आता है, उस समय इमोशंस को मैनेज करना बहुत मुश्किल होता है। और अगर आप प्रॉपर प्रॉपर बियर मार्केट में फंस चुके हैं ना, मेजोरिटी टाइम आप बिल्कुल बॉटम पे बेच के जाएंगे। बहुत सारे इन्वेस्टर मुझे आज भी ऐसा पता है जिन्होंने 2015 से लेके 2020 तक equity share market में, इक्विटी शेयर mutual fund में इन्वेस्ट किया और 2013 के भाव में, 2012 के भाव में 2020 के करेक्शन में बेच के मार्केट से निकले और आज तक वो मार्केट में आने से डर रहे हैं। इसी के साथ मुझे आजकल बहुत डर लगता है डायरेक्ट mutual funds में, जो बहुत ज्यादा ट्रेंड में आ रहा है और हम उसके पीछे की असलियत को समझ नहीं पा रहे। डायरेक्ट mutual fund को अगर मेरी लैंग्वेज में बोला जाए और अगर बिल्कुल शॉर्ट में बोला जाए, नो हेल्प mutual fund है। एक ऐसा mutual fund जहां पे आपको अपने खुद के इमोशंस को खुद को ही मैनेज करना पड़ेगा और जो सबसे डिफिकल्ट काम होता है, और ये हमें समझना जरूरी है। आज के दिन हम हर एक चीज में प्रोफेशनल को हायर कर रहे हैं। मतलब अगर हमारे घर में कोई शादी होती है तो हम एक प्रोफेशनल इवेंट मैनेजर को बुलाते हैं। हमें पता है कि अगर हमने इवेंट मैनेजर को इवेंट दिया तो हमारे 50 लाख रुपए एक्स्ट्रा लगेंगे, बट फिर भी हम इवेंट मैनेजर को रखते हैं क्योंकि हमें हर चीज में प्रोफेशनल चाहिए। हमें डॉक्टर बिल्कुल प्रोफेशनल चाहिए, हमें लॉयर प्रोफेशनल चाहिए, हमें सीए प्रोफेशनल चाहिए, हमें हर एक फील्ड में एक प्रोफेशनल चाहिए। आज तक तो इवन हम हमारे घर में भी मेड रखते हैं, मेड मत रखिए बहुत पैसे बच जाएंगे, बट हम रखते हैं बिकॉज हमें वहां से हेल्प मिलती है, हमें वहां से कन्विक्शन मिलता है, हमें एक प्रोफेशनल लॉयर डॉक्टर से काम करने में संतुष्टि मिलती है, हमें फेथ रहता है। बट जब भी हम पैसे की बात करते हैं, हम सब ये देखते हैं कि क्या मुझे सबसे सस्ता मिलेगा। सस्ते लेने के चक्कर में 2015 से 2020 तक लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया और 2013 के भाव में बेच के मार्केट से निकल चुके हैं।
ये आप समझ सकते हैं। आज हमारा डिस्कशन डायरेक्ट या रेगुलर mutual funds में बहुत ज्यादा नहीं है, तो मैं बस इतना सा आपको बोल के इस टॉपिक को क्लोज करूंगा और अपने मेन मुद्दे पे आने की कोशिश करूंगा कि डायरेक्ट mutual fund मेरे हिसाब से सिर्फ नो हेल्प mutual fund है। अगर आप एक ऐसे इन्वेस्टर है जिसे सब कुछ पता है, आप वेल वर्स्ड इन्वेस्टर है, पक्का आपको डायरेक्ट mutual fund में जाना चाहिए, आपकी आधी परसेंट की फीस बच जाएगी। पर अगर आपको नहीं पता, अगर आप एक प्रोफेशन में, अगर आप एक बिजी इन्वेस्टर है, अगर आप एक ऐसे जन है जिसके पास फुल टाइम जॉब है, आपको हमेशा एक डिस्ट्रीब्यूटर या एडवाइजर चूज करना चाहिए। मैं कभी भी ये नहीं कह रहा कि आप मुझे ही चूज करो, जिसमें आपको विश्वास हो, जिस पे आपको लगे कि ये आपका श्री कृष्णा हो सकता है, उसको चूज कीजिए। लाइफ में हर जगह हम प्रोफेशनल को लेने की कोशिश करते हैं, बट अपने पैसे की बात आती है तब हम कहते हैं मेरा पैसा है, मैं ही मैनेज करूंगा, और आपके इमोशंस कौन मैनेज करेगा वो किसी को नहीं पता। अब मैं आपको LONG TERM INVESTING के पेन को समझाने की कोशिश करता हूं, मेरे साथ बने रहिएगा, आपको भी कुछ पेन फील होगा और असलियत सामने आने लगेगी। 1993 में सेंसेक्स का, सेंसेक्स की बात कर रहा हूं दोस्तों मैं यहाँ पे, सेंसेक्स का टॉप था 4500 के आसपास सेंसेक्स का टॉप बना था। 11 साल बाद 2003 में सेंसेक्स पता है आपको क्या था? 2600 में। आप सोच के देखिए, आपने 11 साल का पेशेंस रखा, फिर भी आपका पैसा 40% से 50% नीचे। क्या हुआ LONG TERM INVESTING का? और मैं कैसे आके आप सभी को विश्वास दिलाऊं 11 साल बाद जब आपका पैसा नीचे है कि विश्वास रखो, कन्विक्शन रखो। अरे सर आपका हार्ड अर्न मनी है, आपको एग्जिट लेनी भी आनी पड़ेगी, आपको मार्केट की रिस्पेक्ट करना भी आना पड़ेगा। आप ही मुझे दिल पे हाथ रख के बताइए, 11 साल का पेशेंस विद नेगेटिव रिटर्न्स, कितने लोगों को आप सभी को उसके बाद भी equity share market में विश्वास रहने वाला है? आई गारंटी यू, अगर आप में से किसी ने भी एक भी इस टाइप का कोई बियर फेस अटेंड किया, उसको फेस किया, आप सबकी भी बाय एंड होल्ड की स्ट्रैटेजी के रिलेटेड ओपिनियन चेंज हो जाएगी। जितने भी न्यू वेव के एक्सपर्ट हैं उनका तो यह भी कहना है कि 2003 के बाद फिफ्थ वेव में हम जा चुके हैं। फिफ्थ वेव के बाद जब वो वेव कंप्लीट होती है किस तरीके की त्राही त्राही मचती है ये आप समझ सकते हैं। मैं खुद कोई न्यू वेव का एक्सपर्ट नहीं हूं तो इस पर मैं ज्यादा टिप्पणी देने की कोशिश नहीं करूंगा, बट जितने भी एक्सपर्ट है उनका यही कहना है कि अब फिफ्थ वेव स्टार्ट हो चुकी है। तो आपको यह समझना कि मार्केट की रिस्पेक्ट करना, मार्केट के साथ बने रहना। अगर मार्केट कह रहा है कि एग्जिट लो, general market trend के बेसिस में एग्जिट लेना बहुत जरूरी होता है। अगर आपके पास एक सिंपल सा फॉर्मूला है जिसमें पिछले 30 दिन में आपको 7 से 8 वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डे मिल जाते हैं, पता चल जाता है कि मार्केट में कोई तो है जो मार्केट को रोक रहा है, मार्केट में कोई तो है जो मार्केट में सेलिंग कर रहा है, मार्केट में कोई तो है जो मार्केट को यहां से बढ़ने नहीं देगा, तो हमें भी उस कोई के साथ निकल के अपने पोर्टफोलियो को सेव करना जरूरी होता है। अगर मैं नेपोलियन के वर्ड्स में आपको समझाने की कोशिश करूं, उनका यह मानना था अगर हमें कुछ बैटल छोड़ के भी भागना पड़े तो भागने में कोई डर नहीं है। हमारी और आपकी यहां पे बैटल है शेयर मार्केट से। नेपोलियन जो खुद बैटल में कभी भी डिफीट नहीं हुआ था, उनका यह मानना था अगर हमें कुछ बैटल छोड़ के भागना पड़े तो बिल्कुल भी डरिएगा मत। आपके लिए और हमारे लिए बैटल है शेयर मार्केट। अगर शेयर मार्केट में वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डेज हो रहे, जो हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस भी किया है, मार्केट से भागने में, मार्केट से बाहर रहने में डरिए मत। लाइटनिंग फास्ट एक्शन के साथ मार्केट से बाहर निकलिए। At least 40 to 50 percent cash generate कीजिए। एटलीस्ट आपकी जितनी भी एग्रेसिव फ्यूचर एंड ऑप्शंस की ट्रेड है, एग्रेसिव ट्रेड्स की बात कर रहा हूं, उसको क्लोज करने की कोशिश कीजिए इमीडिएटली। लाइटनिंग फास्ट आपको एक्शन की रिक्वायरमेंट होने वाली है। आप ही सोचो कि मैं देख लेता हूं, थोड़ा सा कॉस्ट पे आने देता हूं, थोड़ा सा बढ़ने देता हूं, तो आप भी भीड़ का पार्ट बनने वाले हो जिन्हें मार्केट में लॉस होने वाला है। ये वो समय है जिस समय डर के रहने में बेटर है। मतलब हमारी भाषा में बोला जाए ना, खाने में अगाड़ी और लड़ाई में पिछाड़ी। मतलब जब खाने की बात हो, जब प्रॉफिट लेने की बात हो, वहां पे तो आगे आ जाओ, और जब मार्केट से लड़ने की बात हो तो मार्केट से चुपचाप शांत रह के पिछाड़ी पीछे जाके खड़े हो जाओ। आपके आगे आने वाले रिटेल इन्वेस्टर्स को फंसने दो। मैं जानता हूं इतने सारे वीडियोस देखने के बाद भी हर कोई नहीं मानेगा, पर आप तो मान सकते हो। आपको हर जगह मार्केट से लड़ने की जरूरत नहीं है। जब खाने का टाइम हो तो आगे चले जाओ, और जब लड़ने का टाइम हो पिछाड़ी बन जाओ और पीछे जाके खड़े हो जाओ। नेपोलियन के साथ साथ यहां पे मैं एक और आपको एग्जांपल देना चाहता हूं, श्री कृष्णा की, जो I am very sure आप में से हर एक जने के गुरु तो एटलीस्ट होंगे। उन्हें भी रणछोड़ बोला जाता है। उन्होंने भी मथुरा को छोड़ के, जरासंध के डर से मथुरा को छोड़ के भागे और द्वारिका में जाके बसा और एक नई नगरी बनाई। अगर श्री कृष्णा भी रणछोड़ बन सकते हैं तो आप और हम तो क्या ही है। हम तो एटलीस्ट शेयर मार्केट से लड़ने की जगह शेयर मार्केट की जो लड़ाई होने वाली है उसको छोड़ के आराम से बाहर बैठ के कावर्ड बनने में कोई भी डर नहीं है। अब आप में से कुछ लोग मुझसे ये पूछने वाले हैं कि Anant, general market trend change हो रहा है, ये कैसे पता चले? तो मतलब अभी तक आपने पहले वीडियोस, पहले 3 से 4 वीडियोस general market trend के देखे ही नहीं है। जल्दी से जाके देखिए, कंप्लीट सीरीज सेपरेट प्लेलिस्ट बन चुकी है। ये एक ऐसा कंटेंट है जो मेरी तरफ से आप सभी के प्यार के लिए, आप सभी की वेल विशेस के लिए मेरी तरफ से आप सभी को फ्री में एक गिफ्ट मिल रहा है। इस वीडियो को देखना मत भूलिएगा। ये सीरीज आपको most powerful tool equity share market में देने वाली है। इस चीज पे मेरा विश्वास रखिएगा। आई होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपके लिए एक आई ओपनर वीडियो रहा होगा। अगर अभी तक आपके पास डीमैट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में डीमैट अकाउंट ओपनिंग्स आपको मिल जाएंगे। प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का प्रोसेस भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ लगे यूजफुल तो आप ज्वाइन बटन मेंबरशिप भी कंसिडर कर सकते हैं। अभी हम general market trend की सीरीज में कहां पे अगर आपको बताने की कोशिश करूं, एक सेपरेट प्लेलिस्ट आ चुकी है। हम अपनी general market trend की सीरीज में बीच में आ चुके हैं। अब सिर्फ लास्ट 3 से 4 वीडियो बचे हैं। जैसे ही वो 3 से 4 वीडियो खत्म होंगे, general market trend की सीरीज खत्म हो चुकी होगी और आप सभी के सामने प्रेजेंटेड होगी। मेरी आप सभी से वापस से गुजारिश है, general market trend की सीरीज और ऑप्शंस की सीरीज, ये दो सीरीज ऐसी है जो इंडिया की one of the best series आपको इस चैनल पर मिल रही है। इन दोनों सीरीज को देखना मत भूलिएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके एटलीस्ट उत्साह बढ़ाना मत भूलिएगा। और आप सभी को कुछ ऐसी चीजें मैं यहां से सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, ऐसे सच आप सभी के सामने प्रेजेंट कर रहा हूं जो मेरे अलावा I am very sure आपको कोई भी नहीं बताने वाला, ना ही कोई इस चीज को मानेगा। तो अगर ये वीडियो कुछ अलग लगे, अच्छा लगे तो लाइक करके और शेयर करके अपना उत्साह दिखाना मत भूलिएगा। Happy investing and I will see you very soon. Market से रणछोड़ बनने में श्री कृष्ण भी रणछोड़ हो सकते हैं, तो आप और हमको डरना नहीं चाहिए।